प्रधानमंत्री और अडानी में क्या रिश्ता है, राहुल गांधी ने पूछा। जहाज से विदेश नीति तक राहुल गांधी ने अडानी को ले अडानी को लेकर पीएम मोदी पर लगाए आरोपों की झड़ी। प्रधानमंत्री पर दागे पाँच सवाल। प्रधानमंत्री मोदी और गौतम अडानी की कितनी बार विदेश गए? प्रधानमंत्री मोदी और गौतम अडानी के साथ कितनी बार विदेश गए? पीएम के दौरे के बाद उस देश में अडानी को कितनी बार ठेका मिला? एसबीआई, एलआईसी का पैसा अडानी की कंपनियों को ही क्यों दिया जाता है? विदेश सेल कंपनियों के माध्यम से देश में आ रहा पैसा किसका है? विदेशी सेल कंपनियों के माध्यम से देश में आ रहा पैसा किसका है? अडानी ने पिछले 20 साल में कितने पैसे भाजपा को दिए हैं? ये पाँचों सवाल राहुल गांधी ने पूछे हैं। लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा में भाग लेने लेते हुए कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर सरकार को जमकर घेरा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उद्योगपति गौतम अडानी के रिश्तों पर सवाल उठाए। उन्होंने एक तस्वीर सदन में लहराते हुए कहा कि पहले मोदी जी अडानी के जहाज़ों में घूमते थे और अब अडानी प्रधानमंत्री के जहाज़ में घूमते हैं। उन्होंने कहा, पहले मोदी अडानी के जहाज़ों में घूमते थे, अब अडानी प्रधानमंत्री के जहाज़ों में घूम घूमते हैं। तस्वीर ये है। 2014 में दुनिया के अमीर लोगों की लिस्ट में अडानी 609 नंबर पर थे। पता नहीं क्या हुआ, क्या जादू हुआ और यह दूसरे नंबर पर आ गए। लोगों ने पूछा, आखिर यह असफलता कैसे हुई और इनका भारत के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है? प्रधानमंत्री क्यों उन पर इतने मेहरबान रहते हैं? दरअसल यह रिश्ता काफ़ी साल पहले शुरू हुआ जब नरेंद्र मोदी सीएम थे। अडानी उस समय पीएम मोदी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा खड़े रहते थे। असली जादू तब शुरू हुआ जब 2014 में पीएम मोदी दिल्ली पहुँचे।
पहले ये निगम, नियम था कि अगर कोई एयरपोर्ट के व्यवसाय में नहीं है तो यह तो वह एयरपोर्ट की सदस्य नहीं ले सकता, अडानी एयरपोर्ट को नहीं ले सकता। अडानी के पास अनुभव नहीं था, लेकिन नियम बदलकर उन्हें देश में छह एयरपोर्ट की जिम्मेवारी दे दी। राहुल गांधी ने कहा कि प्रधानमंत्री जब विदेश जाते हैं तो वहाँ अडानी का बिजनेस बढ़ाने की बात करते हैं। डिफेंस में अडानी जी का ज़ीरो एक्सपीरियंस था। प्रधानमंत्री इजराइल जाते हैं और फिर अडानी जी को फ़ोन, ड्रोन को, अडानी जी को ड्रोन को रीफिट करने और छोटे हथियारों का कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है। प्रधानमंत्री ऑस्ट्रेलिया जाते हैं और जादू से State Bank of India one billion dollar loan Adani ji को दे दिया जाता है। उसके बाद प्रधानमंत्री बांग्लादेश में गए, वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बेचने का डिसीजन लिया जाता है। कुछ दिन बाद पावर डेवलपमेंट बोर्ड 25 साल का कॉन्ट्रैक्ट अडानी जी के साथ साइन करता है। श्रीलंका में तो जून 2022 में इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के चेयरमैन में ने संसद में संसद में बनाया था कि राष्ट्रपति राजपक्षे ने उनसे कहा था कि प्रधानमंत्री अडानी ने वो भी अडानी के साथ साइन कर लिया। अग्निवीर सेना भर्ती नहीं, डोभाल ने युवाओं पर थोपा है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि आरएसएस और अजीत डोभाल ने देश पर अग्निवीर योजना थोपी है। कांग्रेस सांसद ने कहा कि उन्हें भारत जोड़ो यात्रा के दौरान सेना के अफसरों और पूर्व सैनिकों ने बताया कि अग्निवीर योजना सेना की योजना नहीं है, इसे सेना पर थोपा गया है। उन्होंने कहा कि अग्निवीर योजना को अजीत डोभाल ने थोपा है, यह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का आइडिया है। बेरोजगार युवा जो सेना में भर्ती के लिए सुबह चार बजे सड़कों पर दौड़ लगाते हैं, वह इस योजना से खुश नहीं हैं।